तो देश की राजनीति में इस समय चर्चा जोरों पर है। एक निमंत्रण पत्र भी छप गया है कि 9 तारीख को सदन में अगली सरकार बनने जा रही है और उसको लेकर के यह भी बातचीत है कि शपथ ग्रहण होने जा रहा है। लेकिन इस बीच में सब कुछ बहुत सहज, स्वाभाविक या सामान्य नहीं है। आप सबको यह बात बखूबी पता है कि यह सरकार एक पार्टी के पूर्ण बहुमत की सरकार नहीं बन पाई, यानी बीजेपी बहुमत से काफी दूर रह गई, उसे पिछली बार से कुल तिरसठ सीटों का नुकसान हुआ है। और इसके चलते जो एक अकेला सब पर भारी का दावा था, अब की बार 400 पार का नारा था, वो काफूर हो गया और उन्हें दो सहारों की जरूरत पड़ी है, नीतीश कुमार और Chandrababu Naidu. नीतीश कुमार पर लगातार बात हो चुकी है और मेरी पिछली वीडियो में भी आपने देखा होगा, लेकिन आज Chandrababu Naidu से जुड़ी हुई कुछ बातें करेंगे। खबर ये आ रही है कि Chandrababu Naidu किन शर्तों पर, कौन सी चाल के साथ, कौन सी शर्त के साथ सरकार के साथ जाने को तैयार हो रहे हैं। Chandrababu Naidu क्या मांग रहे हैं? क्या नरेंद्र मोदी और बीजेपी एनडीए उन्हें वह देने में सहमत हो चुकी है? क्या बीजेपी एनडीए और नरेंद्र मोदी मुसलमानों को लेकर के जो धारणा रखते हैं, जो राय रखते हैं, वह राय Chandrababu Naidu भी रखते हैं? और अगर Chandrababu Naidu कोई अलग राय रखते हैं तो ये गठबंधन की सरकार चलेगी कैसे? और अगर ये सरकार चलेगी तो इस सरकार में किसकी चलेगी? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की मुसलमानों को लेकर सोच वो हावी रहेगी या Chandrababu Naidu को लेकर के उनके मन में जो मुसलमानों की सोच है वो हावी रहेगी? ऐसे कई मसलों पर आज सिलसिलेवार विश्लेषण करेंगे। तो स्वागत है आप सबका 4PM news network पर। और आप जैसा कि बैकग्राउंड में देख पा रहे होंगे, आज मैं लखनऊ में हूं 4PM के news ऑफिस में। तो यहां से आप सभी दर्शकों को बहुत बधाई और शुक्रिया कि आपने इस चैनल को, जिससे हम सब भी जुड़े हैं, मैं कंटेंट की तरह मैं भी आपसे रूबरू होता रहा हूं अपने एक शो को लेकर के, और आपने अप्रत्याशित इसे प्यार दिया है। ये प्यार बरकरार रहे ताकि हम सबकी हिम्मत बनी रहे और हम अपने समय समाज पर गहरी नजर बनाए रखें। तो आज के नजरिए में यह बात सामने है कि Chandrababu Naidu सरकार बनाने में बहुत बड़े सहयोगी दल है। आपको पता है कि बीजेपी सीटें दो सौ बहत्तर तक नहीं पहुँचा पाई, इसलिए 16 सीटों के साथ Chandrababu Naidu और 12 सीटों के साथ नीतीश कुमार एक बड़ी भूमिका में। लेकिन Chandrababu Naidu ने अपनी शर्तें जो रखी हैं वो बड़ी दिलचस्प रख दी हैं और उन शर्तों में वो स्पीकर का पद मांग रहे हैं, यानी लोकसभा अध्यक्ष कौन होगा अगली सरकार में, इसकी मांग सुनने में आ रहा है शर्तों के लिहाज से Chandrababu Naidu की तरफ से ये बात आ रही है कि उन्होंने ये मांग रखी है कि वो अगली सरकार में लोकसभा अध्यक्ष अपनी पार्टी का बनाना चाहते हैं। क्या है लोकसभा अध्यक्ष के बनाए जाने की अहमियत और क्यों वो ये मांग कर रहे हैं, और अगर बीजेपी के लोकसभा अध्यक्ष होते हैं तो क्या असर होगा या Chandrababu Naidu के लोकसभा अध्यक्ष होते हैं तो क्या असर होगा, इसका विश्लेषण करते हैं। फिर हम लोग मुसलमानों वाली राजनीति पर आएँगे कि Chandrababu Naidu और नरेंद्र मोदी में क्या अंतर है और क्या इन सब के बीच असर पड़ेगा आगे आने वाले समय में। तो स्पीकर, लोकसभा अध्यक्ष कौन होता है? लोकसभा अध्यक्ष कस्टोडियन होता है दोनों उस, उस सदन का, लोकसभा का। वो सबसे बड़ा पद होता है। लोकसभा के भीतर क्या होगा इसका निर्णय लोकसभा अध्यक्ष अपनी नियमावली और शर्तों के मुताबिक लेता है। कौन सा सदस्य कब बोलेगा, किस पार्टी को कितना समय मिलेगा, कौन सी पार्टी कैसे विरोध कर रही होगी तो उसके विरोध पर क्या रवैया अख्तियार किया जाएगा, विरोध बढ़ने पर क्या सांसद कंधों पर लाद करके बाहर फेंक फेंकवा दिया जाएगा या उसे विरोध करने का मौका मिलेगा, कौन सा मुद्दा जो विपक्ष उठाना चाहता है और सत्ताधारी दल ये तय करे कि वो उठवाने देना चाहता है या नहीं, अंतिम निर्णय इसमें कौन लेगा कि सदन अंततः चलेगा कैसे, ये सब कुछ लोकसभा अध्यक्ष के हाथ में होता है। यानी उस लोकसभा अध्यक्ष की भूमिका सरकार के चलाने में सदन के भीतर सबसे महत्वपूर्ण हो जाती है। इसलिए बीजेपी हर हाल में चाहेगी कि लोकसभा अध्यक्ष उनका हो। और जब गठबंधन की सरकार होती है तो इसके पीछे कोई सदन से लोकसभा में से चर्चा किस मुद्दे पर हो ना हो, संसद कौन बोले ना बोले, किस विरोध प्रदर्शन को होने देना है, किस विरोध प्रदर्शन को कतई नहीं होने देना है, किसको सांसद को बुलवाना है, विरोध करवाना है या किसको उठवा कर बाहर फिकवा देना है, यह सब कुछ केवल लोकसभा अध्यक्ष का इतना ही काम नहीं है, ये तो है ही। इससे ज्यादा महत्वपूर्ण काम लोकसभा अध्यक्ष का यह होता है कि वो लोकसभा अध्यक्ष यह निर्णय लेता है कि वह विपरीत परिस्थितियों में क्या पक्ष चुनता है, और यहाँ लोकसभा अध्यक्ष की अहमियत बढ़ जाती है। और बात जब गठबंधन की सरकार की हो तो लोकसभा अध्यक्ष की भूमिका और ज्यादा बढ़ जाती है।
अब इस बात को समझेंगे कैसे? बीजेपी के पास पूर्ण बहुमत नहीं है। बीजेपी आज की तारीख में दो सौ बहत्तर के बहुमत से ठीक ठाक संख्या में कम है और अगर लगभग लगभग तीन दर्जन सांसद कम है तो पता यह होगा कि विपक्ष इस बात को लेकर के दबाव बनाएगा कि आपके सांसद कम है। तो अगर लोकसभा अध्यक्ष अपना होगा, बीजेपी का होगा, तो बीजेपी आने वाले वक्त में किसी भी पॉलिटिकल पार्टी के सांसदों को अलग-अलग तरह से प्रभाव में लेकर अलग-अलग रास्तों से अपनी तरफ खींचने की कोशिश में लगेगी और इस बात को कोई रोक सकता है तो वो लोकसभा अध्यक्ष रोक सकता है। और इस बात को अगर कोई होने देना चाहेगा तो वह भी लोकसभा अध्यक्ष के हाथ में इतनी बड़ी पावर हो जाएगी। यानी लोकसभा अध्यक्ष अगर बीजेपी का होगा तो कवायद ये चल रही है, अंदर की खबर ये चल रही है, और अब तक बीजेपी ने 10 साल जिस तरीके से केंद्र और राज्य में सरकार चलाई है, इस बात में कोई दो राय नहीं है कि उन दोनों के चलते यह बात दीगर है कि लोकसभा अध्यक्ष अगर बीजेपी का होगा तो बीजेपी ऐसी तमाम कोशिशें करके अपना सब कुछ अपने हाथ में ले लेगी। और जब बीजेपी अपने हाथ में सब कुछ ले लेगी तो प्रभाव बीजेपी का बढ़ जाएगा, तो जितने सांसद कम है वो सारे मिल जाएंगे। तो फिर टीडीपी इस बीच में एक मांग लेकर आई है और टीडीपी यानी तेलुगु देशम पार्टी के नेता की तरफ से संकेत और इशारे ये मिल रहे हैं कि लोकसभा अध्यक्ष का पद Chandrababu Naidu की पार्टी को मिले। और अगर Chandrababu Naidu की पार्टी लोकसभा अध्यक्ष का पद ले लेगी तो विपक्ष के भी एक सहमति, विपक्ष की तरफ से भी एक सहानुभूति इस बात के लिए हो जाएगी कि हम किसी बीजेपी से लड़ें, क्योंकि देखिए लोकसभा अध्यक्ष ऐसा होता तो है नियमतः या सिद्धांततः मूल्यतः कि वह पार्टी लाइन से ऊपर होते हैं। विधानसभा अध्यक्ष की पृष्ठभूमि भले ही राजनीतिक रही हो, लेकिन जब विधानसभा के लोकसभा, माफ कीजिएगा हर जगह लोकसभा आप समझिएगा, लोकसभा अध्यक्ष की पृष्ठभूमि बेशक कोई पार्टी की रही हो, लेकिन जब वो कुर्सी पर बैठते हैं तो वो पूरी लोकसभा के कस्टोडियन है, वो पूरी लोकसभा के मालिक हैं, वो पूरी लोकसभा के एक तरह से देखभाल करने वाले हैं।
लेकिन व्यवहार में यह होता है कि वो किस बैकग्राउंड से आए हैं, इसका प्रभाव उनके ऊपर पड़ता है। और इसलिए कोई भी पॉलिटिकल पार्टी, यार इसलिए आप देखेंगे कि चाहे हरिवंश बाबू रहे हों, चाहे ओम बिरला रहे हों, चाहे सुमित्रा महाजन रही हों, चाहे उसके पहले कोई रहा हो, यह बात दीगर है कि हर मजबूत दल ये चाहता है कि विधानसभा अध्यक्ष, लोकसभा अध्यक्ष, ये सारे महत्वपूर्ण पद जो मुश्किल के वक्त में जब निर्णय लेते हैं, मान लीजिए कुछ कुछ सांसद दाएं बाएं होने लगे, सरकार चल रही हो और चलती हुई सरकार के बीच में थोड़ा सा भी अगर बदलाव दिखने लगे तो उस बदलाव में क्या-क्या चीजें बदल जाएंगी, इसका तो अंदाजा लगाना मुश्किल है। और ऐसे वक्त में लोकसभा अध्यक्ष की भूमिका बहुत महत्वपूर्ण होती है। इसलिए तेलुगु देशम पार्टी चाहती है कि लोकसभा अध्यक्ष उनका रहे, बीजेपी चाहती है कि लोकसभा अध्यक्ष हमारा रहे। एक तो ये पेच फंसा हुआ है और कहने का ये तात्पर्य है कि अगर Chandrababu Naidu नीतीश कुमार की तरह झुक करके पैर छूने पर आमादा न हुए, हालांकि ठीक ठाक 90 डिग्री पर नीतीश कुमार की तरह Chandrababu Naidu भी झुकते हुए नजर आ रहे हैं और वो भी यहां पर सामने दिखते हैं कि कैसे वो वहां पर दिख रहे हैं और वो सारी चीजें कर रहे हैं, लेकिन उन चीजों के साथ साथ वहां पर एक बात यह भी है कि आज Chandrababu Naidu इस भूमिका में हैं कि वो शर्त पूरी कर सके, वो मंगवा सके। ये एक महत्वपूर्ण बात हो गई। और अब यहां पर एक पेज फंस रही है और जो मैं आपको पढ़ करके सुनाने जा रहा हूं। अब सबको याद होगा कि इस आम चुनाव में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जैसे ये बात कहते हुए नजर आए कि अब की बार 400 पार, तो पहले और दूसरे चरण तक जाते आते प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के इस नारे पर विपक्ष को यह बात समझ में आ गई कि यह संविधान बदलने की बात कर रहे हैं, और जिसमें सबसे बड़ी भूमिका ज्योति मिर्धा, लल्लू सिंह, अनंत हेगड़े या प्रधानमंत्री के आर्थिक सलाहकार की है, जिन लोगों ने यह बात कहा कि संविधान बदलने के लिए, घुमा फिरा के ये बात संविधान बदलने वाली बात इन लोगों की तरफ से आई कि संविधान बदलने के लिए 400 सीटों से पार चाहिए। और जैसे ये बात लोगों तक पहुंच गई तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का पूरा कैंपेन बदल गया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मछली और मटन पर आए और उसके बाद वो ये कहने लगे कि हिंदुओं का मंगलसूत्र माताओं और बहनों का छीन करके वो मुसलमानों को दे देंगे अगर वो सरकार में आए। तो। फिर वो आगे बढ़े और उन्होंने कहा कि ये एससी, एसटी, ओबीसी का आरक्षण छीन करके मुसलमानों को दे देंगे। अगर आपके घर में दो भैंस है तो दो भैंस में से एक भैंस खोल करके मुसलमानों को दे देंगे। अगर आपके पास चार कमरे हैं तो दो कमरे लेकर के मुसलमानों को दे देंगे। और इसलिए वो मुजरा करते हुए नजर आ रहे हैं। ये हम अपने देश के सम्मानित आदरणीय महामहिम और अवतारी पुरुष, जो कि खुद उन्होंने ही बोला है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के शब्द ही बोल रहे हैं। और अब वो Chandrababu Naidu जैसी पार्टी जो कि पहले से एनडीए में है, लेकिन उस Chandrababu Naidu की पार्टी के साथ समझौता किए हुए हैं, जिनका की मैनिफेस्टो क्या कहता है मैं आपको पढ़कर सुनाना चाहता हूं। Welfare of Muslim community, welfare of Muslim community, pension for Muslim minorities after the age of 50 year, land will be allotted to Muslim Eidgah and Kabristan in main cities, Hajj house will be constructed near Vijayawada. तो 50 साल से ज्यादा के मुसलमानों को पेंशन देना, शहरों के मुख्य शहरों में भी कब्रिस्तान और ईदगाह के लिए जमीन देना, Noor Noor Basha corporation will be constituted and 100 crore will be given every year. 100 crore रुपए दे दिया जाएगा नूर बादशाह कॉरपोरेशन को, जो मुसलमानों के हित में काम करेगा। Through minorities financial corporation, interest free loan up to 5 lakh will be given to minority. An honorarium of दस हजार से पांच हजार रुपए ऑनरेरियम के रूप में month will per month will be given to imams and muezzins respectively. जो धर्म गुरु होंगे उनको पांच हजार दस हजार रुपए मासिक रूप से दिया जाएगा। Qualified imams will be recruited as government qazi, सरकारी नियुक्ति होगी जो क्वालिफाई कर जाएंगे। 5000 per month will be given for masjid maintenance, मस्जिद को मेंटेनेंस के लिए पांच हजार रुपए। Each pilgrim will be given a 1 lakh for Hajj visit, 1 lakh रुपए हज के लिए देंगे। एक लोकतांत्रिक देश में एक चुनी हुई सरकार के पास इस बात की पूरी नैतिक अधिकार है, इस बात का पूरा अधिकार उनके पास है कि वो अपने राज्य के हर एक नागरिक के लिए अलग-अलग प्रावधान करें। और राज्य और देश का मतलब ही यही है कि चुनी हुई सरकार अपने नागरिकों को जो पिछड़ गए, जो हाशिए पर रह गए, विकास की धारा में ना आ पाए, उनके लिए जिन पैमानों पर वो पिछड़ गए या जिस पहचान के नाते वो पिछड़ गए, उन्हें ख्याल में रखते हुए आगे बढ़ाने का हक देने का पूरा अधिकार है। और इस बात के लिए, और Chandrababu Naidu वह पहले शख्स हैं जिन्होंने आरक्षण में भी धर्म आधारित यानी मुसलमानों को पांच परसेंट चार परसेंट आरक्षण देने का प्रावधान किया।
इस बात को समझना दीगर है कि आज Chandrababu Naidu एनडीए में शामिल होकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के ठीक बगल में बैठे हुए। और इस बात को आप समझें, इस बात को समझना इसलिए जरूरी है क्योंकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लगातार ये कहते रहे कि धर्म के नाम पर मुसलमानों के साथ क्या होगा, सब लूट कर दे दिया जाएगा, सब छीन कर दे दिया जाएगा, सब मुसलमानों का ही हो जाएगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ये कहते रहे। ये अलग बात है कि जब वो इंटरव्यू में गंगा में खड़े होकर इंटरव्यू दे रहे होते हैं अपने प्रिय चैनलों को, तो वही बात कहते हैं कि मैंने कभी हिंदू मुसलमान नहीं किया, मैं कभी हिंदू मुसलमान नहीं करता। ये बात प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कहते हैं। लेकिन वही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस बात को भी समझते हैं कि हाँ, वो हिंदू मुसलमान करते हैं और जब जब मौका मिला तब तब करते हैं। और इस बात को समझते हुए अगले ठीक अगले दिन लालगंज में भाषण वो दे रहे थे, तब भी हिंदू मुसलमान करने लगे कि 15% आबादी को 85% लोगों का सारा हक छीन करके दे दिया जाएगा, इसलिए उनको गलती से वोट मत दे देना। और ठीक बगल में अब एनडीए की बैठक में Chandrababu Naidu बैठे हुए हैं, जिनका मैनिफेस्टो है वो मैंने पढ़ करके आपको सुनाया, वेलफेयर ऑफ मुस्लिम कम्युनिटी। इस हेडिंग से पूरा का पूरा ये देखिए इनको दिया हुआ है, वेलफेयर ऑफ मुस्लिम कम्युनिटी। ये अगर Chandrababu Naidu के पूरे के पूरे मैनिफेस्टो का मामला है, तो अब एक बात सोची जाए कि क्या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अब तक के अपने राजनीतिक जीवन के सबसे कमजोर हाल में पहुंच गए हैं? क्या अब उन्हें इन बातों पर समझौता करना पड़ेगा? उधर नीतीश कुमार की तरफ से केसी त्यागी लगातार इस बात का दबाव डाल रहे हैं कि आया था हमारे पास पैगाम india की तरफ से प्रधानमंत्री बनने का, आया था पैगाम हमारे पास नीतीश कुमार प्रधानमंत्री बन जाएं। क्या ये इस बात की तरफ इशारा नहीं कर रहा है कि अब जेडीयू भी बार्गेन करने के लिए बड़ी ताकत जुटा करके इशारा कर रही है? और एक तरफ Chandrababu Naidu मांग रहे हैं लोकसभा अध्यक्ष का पद, और ये कोई सामान्य पद नहीं है। इसका विश्लेषण हमने अभी थोड़ी देर पहले किया। ये इतना महत्वपूर्ण पद है कि आगे आने वाले समय में ये सरकार एक महीने चलेगी या पांच महीने चलेगी या पांच साल चलेगी, ये इस बात पर बहुत हद तक निर्भर करेगा कि लोकसभा अध्यक्ष कौन होता है। और अगर लोकसभा अध्यक्ष होने की बात Chandrababu Naidu समझते हैं तो उनसे ज्यादा बीजेपी भी समझती है, क्योंकि बीजेपी के मन में बहुत सारी प्लानिंग होगी, क्योंकि उसी मंच पर एकनाथ शिंदे भी बैठे हैं, उसी मंच पर पशुपति पारस के भतीजे रामविलास पासवान के बेटे हनुमान भी बैठे हुए हैं। आप समझ रहे इशारा? कौन सी पार्टी कहाँ थी, कौन सी पार्टी के कितने लोग पार्टी छोड़ करके कहाँ चले गए, और यह सब कुछ होकर के आज कहाँ सरकार किसकी होनी चाहिए, सरकार किसकी चल रही है। और अगर यह सब कुछ होता है तो इसके बीच में एक बहुत महत्वपूर्ण भूमिका लोकसभा अध्यक्ष की हो जाती है। इसलिए तेलुगु देशम पार्टी के Chandrababu Naidu की तरफ से लोकसभा अध्यक्ष का पद भी मांगा जा रहा है। वही Chandrababu Naidu जो मुसलमानों को लेकर वो सारे काम करने का दावा अपने राज्य में कर चुके हैं और राज्य में अब सरकार भी बना चुके हैं, जिसका इशारा नरेंद्र मोदी ने किया कि वो ठीक इसके विपरीत खड़े हैं। ये है कोalition गवर्नमेंट की ताकत और ये है नरेंद्र मोदी के सामने मजबूरी, और ये है वो मजबूरी जिस पर नरेंद्र मोदी और बीजेपी आज की तारीख में दबाव में है। 9 जून को शपथ के लिए सब कुछ तैयार है, लेकिन अभी भी इस बात की खबर आनी बाकी है कि कितने मंत्रालय जेडीयू ने लिए। इस बात को याद करते हुए कि अग्निवीर की भी समीक्षा होनी चाहिए, सीएनआरसी के जितने भी प्रभावित समूह हैं उन सबको निर्णय में शामिल करना चाहिए, और 3-4 मंत्रालय भी चाहिए, बिहार को विशेष राज्य का दर्जा भी चाहिए, Chandrababu Naidu को भी विशेष राज्य का दर्जा चाहिए, आंध्र प्रदेश को भी बहुत कुछ चाहिए। वरना इस बात का इंतजार दोनों करेंगे कि india गठबंधन की तरफ से भी उन्हें बहुत कुछ मिलने की रास्ते खुले हुए हैं और राजनीति में कुछ भी अंतिम नहीं होता, कुछ भी आखिर नहीं होता। इस लिहाज से कहें तो Chandrababu Naidu ने नरेंद्र मोदी की बीजेपी और एनडीए को बुरी तरह से अपनी जकड़ में ले लिया है। इस पूरे प्रकरण पर नजर बनाए रखिएगा और आपका क्या मानना है नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। फिर मिलेंगे किसी और टिप्पणी के साथ। और आज का शो आप देख रहे थे 4PM news network के शानदार ऑफिस से, और मैं आज ऑफिस आया था और इस बात का शुक्रिया भी कह रहा हूं चाहूंगा कि आप सब लोग 4PM की आजाद ख्याल आवाज को इतना तवज्जो दे रहे हैं। ये प्रेम और प्यार बनाए रखिएगा। फिर मिलेंगे अपनी टिप्पणी के साथ, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।